जब ट्रेलर आया था the fall guy movie का, मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद आया था। मुझे इस मूवी को लेकर काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी, क्योंकि जो ट्रेलर में हमें देखने को मिलने वाला था, मतलब दिखा था ऑब्वियसली इसके अंदर एक्शन, कॉमेडी, प्यार, ये सब चीज़ें हमें देखने को मिल रही थी। मुझे लगा यार ये मूवी जब आएगी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होगी। ओके, बढ़िया है या नहीं इसके बारे में बात करेंगे। The fall guy movie जिसको आप अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देख सकते हैं, इसकी जो लेंथ है वो तकरीबन दो घंटे के आसपास है। अभी भाग मत जाना इस वीडियो को बीच में, यानी इतना ही छोड़कर आप इस मूवी को देखने चले जाओ। वैसे भी देख नहीं पाओगे क्योंकि बिना ये वीडियो देखे आप जब ये मूवी देखोगे तब आपकी स्क्रीन जो है, फोन की स्क्रीन या लैपटॉप की स्क्रीन काम ही नहीं करेगी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस मूवी की जो स्टोरी है वो क्या है। देखो, एक स्टंटमैन है जिसका नाम है कोल्ट। अब ये बहुत सारे स्टंट करता है, जैसे कि स्टंटमैन करते हैं ऑब्वियसली मूवी के अंदर जो रियल जो डेंजर होता है, खतरा होता है, उसको ये झेलते हैं। जो एक स्टंटमैन की जो एक लाइफ होती है, कहीं ना कहीं उसके ऊपर प्रकाश, रोशनी, लाइट डाली गई है इस मूवी के अंदर। मतलब जितने ज्यादा वो जोखिम उठाते हैं, उनको ऊंची से ऊंची इमारत से पटका जाता है, मतलब गिराया जाता है, अच्छी हाइट पे ले जाकर उनसे जंप करवाई जाती है, विंडो से उनको बाहर फेंका जा, जाता है, जलाया उनको जाता है। इवन मतलब कितने ज्यादा उनको खतरनाक खतरनाक स्टंट करने पड़ते हैं, चलती गाड़ी को पलटा देना, इतने भयानक स्टंट करने पड़ते हैं, बावजूद उसके उनको वो रिकग्नाइजेशन नहीं मिलती है, उनको उतनी ज्यादा प्रशंसा नहीं मिलती है। जैसा ये मूवी मैंने देखा उस वैसा मुझे फील हुआ। इतने अनसीन हम कह सकते हैं कि इतने बढ़िया एक्ट, एक्टर तो नहीं, इतने बढ़िया लोग जो हैं या फिर वो काम करने वाले जो इंसान हैं वो हमारे सामने नहीं आ पाते हैं। तो ये जो स्टंटमैन है ये बहुत खतरनाक है, जो कोल्ट है बहुत खतरनाक खतरनाक स्टंट करता है, और इसी बीच इसका एक एक्सीडेंट हो जाता है जिसके चलते इसका करियर खत्म होने की कगार पर होता है, या फिर कहूँ कि खत्म ही हो चुका होता है। और जो इसकी गर्लफ्रेंड है, जो जोड़ी है, वो इसको छोड़ के जा चुकी होती है, मतलब ये नहीं छोड़ के जाती है, कोल्ट जो है ये छोड़ के चला जाता है। इसके पीछे भी मतलब आप जब ये मूवी देखोगे तब समझ जाओगे, सारी चीजें तो नहीं बता सकता ना। और जब कोल्ट को पता चलता है कि जो इसकी एक्स जीएफ थी अब वो डायरेक्टर बन गई है और एक वो मूवी बना रही है, लेकिन उसकी मूवी का जो हीरो है, जो एक्टर है, जो मेन एक्टर है, वो गायब है, वो मिसिंग है। अब कोल्ट को काम मिलता है कि भाई अपनी गर्लफ्रेंड की मूवी बचानी है, जिससे उसका प्यार क्या पता उसको वापस मिल जाए, तो इसके लिए उसको जो मिसिंग हीरो है, जो एक्टर है, उसको ढूंढ के लाओ और उसकी मूवी में वापस उसको काम पे लगा दो। अब इसके चलते भाई साहब केवल इतनी ही स्टोरी नहीं है, इसमें ट्विस्ट भी डाले गए हैं, सरप्राइज भी हैं, जो काफी बढ़िया बनाती है इस मूवी को। तो ये तो थी इस मूवी की स्टोरी। अब चर्चा कर लेते हैं इस मूवी में अच्छा क्या है, बुरा क्या है। सबसे पहले तो हम बात करेंगे अच्छी अच्छी चीजों की, क्योंकि सबसे पहले अच्छा ही आए तो बढ़िया रहेगा। तो मूवी में जो एक कॉमेडी सीन है, मतलब कोई एक क्या बहुत सारे कॉमेडी सीन है, वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आए। जो यहाँ पर मेन जो कलाकार है Ryan Gosling, शायद मैंने उनका नाम सही से लिया हो, उनकी परफॉर्मेंस, उनकी जो कॉमेडी टाइमिंग है वो मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई। मतलब जो उनके कॉमेडी पंच है, डायलॉग है, वो भाई मतलब वाकई में वो हंसाते हैं, बहुत अच्छे लगे हैं। इसके अलावा मूवी में जो एक्शन है वो भी बहुत ज्यादा बढ़िया है। आ, मैं बात करूंगी भी जो ये रियल एक्शन है उन्होंने खुद किए हैं। जो Ryan Gosling है, इन्होंने एक मूवी के अंदर स्टंटमैन का किरदार निभाते हुए अपने एक्शन खुद इन्होंने किए, जो मुझे बहुत बढ़िया लगे। वाकई में वो चीजें काफी अच्छी हैं। इसके अलावा मूवी में जो एक प्यारी सी छोटी सी लव स्टोरी डाली गई है वो भी काफी बढ़िया है। Emily Blunt और Ryan Gosling की जो केमिस्ट्री है वो काफी बढ़िया है। जब भी स्क्रीन शेयर करते हैं मूवी के अंदर, जब भी आपके सामने आते हैं, जो इनकी प्यारी सी नोक झोंक है या फिर एक प्यार जो है वो आपके सामने आता है, वो बहुत ज्यादा अच्छा लगता है, प्यारा सा लगता है, क्यूट सा नजर आता है। जो ये सब चीजें हैं बहुत बढ़िया है। इसके अलावा मूवी में स्टोरी भी काफी बढ़िया है। ऐसा नहीं है कि केवल ये सब चीजें अच्छी रख दी, एक्शन अच्छे रख दिए, या फिर कहेंगे एक लव स्टोरी डाल दी, कॉमेडी डाल दी। इसके अलावा मूवी में स्टोरी के ऊपर भी फोकस किया गया है, उसके अंदर भी एक conspiracy या फिर एक कहेंगे कि राजनीति, राजनीति तो नहीं, हाँ ट्विस्ट जो है वो इसमें डाले गए हैं, जो काफी अच्छी चीजें हैं जो इस मूवी को और ज्यादा बेहतर बनाती हैं। इस मूवी को लेकर हम ये कह सकते हैं कि ये उस तरीके की मूवी है जिसको हम देखने जाते हैं, यानी जिस तरीके की मूवी हम देखना चाहते हैं, यानी कि उसके अंदर कॉमेडी हो, लव हो, एक्शन हो, स्टोरी भी अच्छी हो, वो सारी चीजें होती हैं इस मूवी, यानी एक एंटरटेनमेंट जो है ये मूवी आपको वो प्रोवाइड करती है। तो ये हो गई इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें। अब बात करते हैं इस मूवी में कमी क्या है। देखो मूवी जो है वो दो घंटे के आसपास इसकी लेंथ है, तो दो घंटे तक आपका एक इंटरेस्ट बनाए रखना ये थोड़ा बहुत डिफिकल्ट हो जाता है इस मूवी में। कॉमेडी सीन अच्छे हैं लेकिन कहीं कहीं पर वो सीन जो है वो ब्रेक हो जाते हैं, या फिर जो हमारा एक रिदम बना हुआ होता है इस मूवी में वो ब्रेक हो जाता है, और एक जो मेन स्टोरी है उसको स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लग जाता है, जिससे आपका शुरुआत में इंटरेस्ट कम बना होता है। तो ये इसकी कमी हो गई। मुझे नहीं लगता यार ये कुछ खास कमियां हैं इस मूवी की। बावजूद इसके ये मूवी आपको एक एंटरटेनमेंट अच्छा खासा प्रोवाइड करती है। हाँ, इसके अंदर कोई वल्गर सीन तो नहीं है, कोई भी गाली गलोच भी नहीं है इस मूवी में। एक अच्छी मूवी है, एंटरटेनमेंट प्रोवाइड आपको ये करती है। मेरी तरफ से तो देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो डेफिनेटली आप ये मूवी देख सकते हैं, काफी एक फ्रेश फील होगा आपको, एक अच्छा एक अलग सा डिफरेंट आपको फील करवाएगी ये मूवी। और जिन्होंने मतलब नहीं देखी है तो उसके लिए तो मैंने बात बोल दी। तो Hindi डबिंग की बात मैंने कर ली, नहीं की तो मैं करा देता हूँ कि काफी बढ़िया Hindi डबिंग है। यहाँ पर भी मैंने ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देखी है तो मैं कंपैरिजन कर सकता था, क्योंकि मतलब वहां पे तुम्हारे पास ऑप्शन होता है ना कि इंग्लिश में भी देख सकते हो, Hindi में भी देख सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।